Hello friends, day by day with Chitra में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे laukibarfi। उसके लिए ये देखिए दो लौकी लिए हैं। इसको ऐसे करके देख लेना, एकदम सॉफ्ट लौकी लेनी है आपको। और ये कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं, इसमें काजू है, बादाम है और पिस्ता है। इसका पाउडर बना लेना है हमें, दो दो चम्मच लिया है। ये देखिए कुछ मलाई है, हम कुछ बर्फ़ी बनाने के लिए तैयारी करेंगे, वो हम पहले कर ले रहे हैं। बस एक दिन के दूध की मलाई है वो ले ली है और इसमें 100 ग्राम के करीब ये पनीर है, इसमें डाल के इसको हमें पेस्ट बना लेना है। और ये पेस्ट अगर थिक लग रहा है इसलिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और देखिए इस तरह से एक टेस्ट पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हमें लौकी को छील लेना है। लौकी एकदम सॉफ्ट लेनी है जिसमें अंदर बीज ना हो, उस तरह से देखिए इसको छील लेना है। इस तरह से हमें छील लेना है। इसके बाद में इसका ये अंदर का जो पार्ट है वो हमें निकाल देना है। इसको फेंकेंगे नहीं, हम दाल वाल में डाल के यूज़ कर लेंगे। ये बाहर बाहर का जो है इसको हमें कद्दूकस कर लेना है इस तरह से। इसके लच्छे बहुत अच्छे लगते हैं, इसलिए हमें ऐसे बर्फ़ी बनानी है। इसलिए अब हम इसलिए कुकर ले लेंगे। इसको हमें स्टीम नहीं देना है क्योंकि ये बड़ा है, इसलिए मैंने इसको ले लिया है।
सारी लौकी को इसमें डाल के और ढक्कन से ढक देंगे, थोड़ा सा पक जाने देंगे।
और इसको देखिए इस तरह से थोड़ा सा 50% गल जाए, बस हमें उतना पका लेना है। और इसके बाद इसको छान लेना है, पानी निकाल देना है। फिर एक कढ़ाई रखनी है, उसमें 2 चम्मच के करीब हमें घी डाल लेना है और इसको बस थोड़ा भून लेना है ताकि इसका जो भी पानी अगर उसमें है वो निकल जाए। एक कटोरी करीब चीनी ले ली है, वो डाल दी है इसमें। उसको चीनी डाल के अच्छे से भून लेना है। अब चीनी में थोड़ा सा क्योंकि पानी निकलता है, ये देखिए उस पानी को हमें पूरा जला देना है। इससे हमारी जो लौकी है वो भी पूरी पक जाएगी और बहुत सोंधी सी अच्छी सी महक आने लगेगी। ये थोड़े से खरबूजे के बीज डाल दिए हैं मैंने उसमें एक चम्मच के करीब। ये देखिए अब हमने वो पेस्ट डाला है जो हमने पनीर और मलाई वाला पेस्ट था वो इसमें डाल दिया है और पूरा बहुत अच्छे से उसको चला देना है, हमें पूरा पका देना है। इसके दाने जो हैं इतने अच्छे आते हैं मुंह में। और ये जो ड्राई फ्रूट पीसा था वो पाउडर भी इसमें डाल दिया। इसका क्रंच हमें बहुत अच्छा लगेगा बर्फ़ी में, इसलिए इसमें डालना है। बहुत अच्छे से उसको इस तरह से पका लेना है। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी बताएं। ये देखिए इस तरह से आपको नई नई डिशेस मिलती रहेगी। ऐसे हमें इसको भून लेना है। इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो गया है क्योंकि जब भी हम लौकी को ऐसे पकाते हैं इसका कलर लाइट हो जाता है। उसके लिए हमने थोड़ा सा फूड कलर लिया है, इसको खाने में यूज़ कर सकते हैं, इसलिए बस थोड़ा सा डाला है इसमें ताकि इसका कलर जो है थोड़ा चेंज हो जाए और हमें देखने में सुंदर लगे। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, ना डालें इसको, आप वैसे भी बना सकते हैं, बस सुंदर दिखने लगे बस इसलिए डाल दिया। ये देखिए इस तरह पूरा पक के तैयार हो गया है। देखिए चारों तरफ घी निकल रहा है क्योंकि हमने मलाई डाली है, हमें अलग से ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं है। एक प्लेट ले ली है, उसमें नीचे घी लगा लिया है।
थाली या जो भी आप लेना चाहें ले सकते हैं और इसमें पूरी इसको अच्छे से फैला देना है पूरा। ये सेट हो जाएगी एक घंटे के लिए, एक दो घंटे के लिए आप इसको ऐसे ही रख दीजिए फ्रिज के अंदर या फ्रिज के बाहर, ये ऐसे सेट हो जाएगी। इसको ऊपर इसमें हमने थोड़े से काजू ऐसे ही डेकोरेट कर दिया है, लगा दिया है, ये देखिए। इसके बाद इसके पीस काट लिए। आप खाइए और खिलाइए, आपको बहुत पसंद आने वाली है, बहुत ही अच्छी है ये, आपको पता ही नहीं लगेगा आपने कोई इसमें खोया नहीं डाला, दूध नहीं डाला, बहुत अच्छी है। एक बार आप ट्राई ज़रूर करें और सबको बताएं। Okay friends, thank you.